राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि चावल के उपायों से हम कैसे अपने जीवन से दुख और कष्ट दूर कर सकते हैं और अपने ग्रहों को भी शांत कर सकते हैं। अगर हम मंगलवार वाले दिन चावल बनाकर और साथ में कढ़ी बनाकर गरीबों में बांटें या अगर हमारी समर्थ्या हो तो भंडारा करें तो हमारे घर से पितृदोष शांत हो सकता है और फिर घर में जो भी मंगल कार्य रुके होंगे वो होने शुरू हो जाते हैं। इसलिए मंगलवार को अगर चावल का दान कढ़ी के साथ किया जाए तो ये बहुत ही उत्तम होता है। इससे घोर जो पितृ दोष है वो भी शांत हो जाता है। ये उपाय हमें सात मंगलवार तक अवश्य ही करना चाहिए। उसके बाद आप देखेंगे कि धीरे धीरे हमारे घर से पितृ दोष समाप्त हो जाएगा और रुके हुए मंगल कार्य होने शुरू हो जाएंगे। और दूसरा जो उपाय है वो ये है कि अगर बहुत ही घर में पैसे की तंगी है तो सवा किलो चावल लेकर, लेकिन वो चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए, अखंडित होने चाहिए। हमें शिव मंदिर जाना चाहिए और शिव जी के शिवलिंग के सामने बैठकर उन्हें प्रार्थना करनी चाहिए कि मेरा जो हाथ है वह बहुत ही तंग है, कृपा करके आप मेरे ऊपर अपनी कृपा बरसाएं और मेरे घर में भी धन का आशीर्वाद दें। तो उन चावलों में से एक मुट्ठी चावल लेकर शिव जी के शिवलिंग पर अर्पण करने हैं और बाकी जो चावल है वो मंदिर से बाहर आकर गरीबों में वितरित कर देने हैं, गरीबों में बांट देने हैं। ये उपाय करने से धन का संकट समाप्त हो जाता है और भोलेनाथ अवश्य ही जीवन में धन की कृपा करते हैं। और जो अगला उपाय है कि अगर हम कोई भी कार्य करते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन फिर भी माँ लक्ष्मी हमारे घर में नहीं आती, तो शुक्रवार वाले दिन चावल की खीर बनाकर नौ कन्याओं को देनी चाहिए और साथ में दक्षिणा देनी चाहिए और साथ में एक एक हरी इलायची उन कन्याओं को देनी चाहिए। ये उपाय भी सात शुक्रवार तक करना चाहिए। ये उपाय करने से भी हमारे जो धन के संकट संकट हैं वो समाप्त हो जाते हैं और माँ लक्ष्मी अवश्य ही कृपा करती है। अगर कोई साढ़े सती चल रही है और शनिदेव की कृपा हम पाना चाहते हैं तो शनिवार वाले दिन चावल उसमें काले तिल मिलाकर शिवलिंग के ऊपर अर्पित करने चाहिए। इससे हमारा शनि दोष समाप्त हो जाता है और शनि देव की दया दृष्टि हमारे ऊपर होने लगती है। इस तरह से ये चावल के दान के उपाय हैं। अगर हम इन्हें करते हैं तो हमारे जीवन से दुख दर्द समाप्त हो जाते हैं और हमारे जीवन में भगवान की कृपा होती है। आशा है कि ये मेरा वीडियो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। अगर थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।